जय हिंद दोस्तों। देखिए फरवरी 2023 में आप लोगों के लिए छह नया सरकारी भर्ती निकल के आ चुका है, जिसके लिए दोस्तों आप फॉर्म भर सकते हैं। और छहों का छह दोस्तों हम यहाँ पर डिटेल में लिख रखे हैं। देखिए इसमें भी दसवीं पास है, इसमें भी दसवीं पास है, और यहाँ पर दोस्तों देखिए इस पे भी दसवीं पास है, इस पे टेंथ और ट्वेल्थ दोनों भर सकते हैं, इस पे भी दसवीं पास है, इस पे भी दसवीं पास है। तो आपके पास कुछ भी क्वालिफिकेशन है, दसवीं पास तो आप जरूर होंगे। इसका मतलब आप सभी वैकेंसी के लिए फॉर्म भर सकते हैं। और ये सारा का सारा दोस्तों सरकारी भर्ती है, केंद्र सरकार का नौकरी है। और फरवरी महीना में दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी निकला है, तो भरना आप लोगों को जरूर है, लेकिन भरने से पहले समझ लीजिए आपके लिए कौन सा वैकेंसी सूट करता है, कौन सा वैकेंसी के लिए आप लायक हैं। मेरे ख्याल से आपको दोस्तों इनमें से तीन चार वैकेंसी सभी विद्यार्थियों को चुन चुन करके भर देना चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करेंगे, तो जो भी सरकारी वैकेंसी आता है, छोटा हो या बड़ा, मेरे चैनल पर आप लोगों को हर प्रकार का अपडेट मिल जाएगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम डेली डेली नहीं बोलते हैं सब्सक्राइब करने, बट कभी-कभी बोल देते हैं, आप लोग सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कीजिएगा। देखिए दोस्तों हमारी लिस्ट पर जो पहली वैकेंसी है नंबर वन, ये इसका विभाग है दोस्तों इंडिया पोस्ट। इस पे दोस्तों सबसे ज्यादा सीट है, इसलिए हम इसको एक नंबर में रखें। ये निकाला गया भारतीय डाक विभाग की तरफ से। आप लोगों को हम बहुत दिन से बता रहे थे कि इंडिया पोस्ट में बम्पर भर्ती आने वाला है, आने वाला है। आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर कब आएगा, आ ही नहीं रहा है। फाइनली दोस्तों वैकेंसी निकल के आ गया है। टोटल पोस्ट निकाला गया चालीस हजार आठ सौ नवासी टोटल सीट है। और ये सीट है दोस्तों जीडीएस का, ग्रामीण डाक सेवक का। दोस्तों टेंथ के परसेंटेज के आधार पर इस पर सिलेक्शन होगा, इस पर कोई परीक्षा नहीं होगी। तो मेरे ख्याल से आप पांचों वैकेंसी से पहले आप इसको जरूर भरिएगा, क्योंकि इस वैकेंसी में सबसे बड़ा फायदा ये है कि ना आपको कोई किताब पढ़ना है, ना ही आपको कोई सिलेबस देखना है, ना ही कहीं एग्जाम देने जाना है, ट्रेन में भीड़ में कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। घर पे रहो, बस भर दो और दूसरे एग्जाम की तैयारी करो। यदि आपका परसेंटेज उस लायक होगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब इस पे कोई टेंशन नहीं है, भर दीजिए और छोड़ दीजिए, ठीक है। तो टेंथ पास का भर्ती है दोस्तों, चालीस हजार आठ सौ नवासी टोटल सीट है। योग्यता मांगा है दसवीं पास, कितनों भी परसेंटेज है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो सिलेक्शन होगा वो परसेंटेज के आधार पर ही होगा। सीबीएसई बोर्ड और राज्य बोर्ड दोनों विद्यार्थी इसको अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी बोर्ड से भर सकते हैं, आईसीएसई बोर्ड है फिर भी भर सकते हैं। उम्र सीमा का देख लीजिए, अठारह से चालीस साल दोस्तों एज लिमिट मांगा है। और हो सकता है इस सब वैकेंसी में आपका एज क्रॉस कर गया हो, लेकिन इस पर देखिए चालीस साल तक हाईएस्ट एज इस पे मांगा है। ये हो गया जनरल कैटेगरी का। ओबीसी का दोस्तों तीन साल छूट मिलेगा, एससी एसटी है तो पांच साल का छूट मिलेगा, ठीक है।
फी कितना लगेगा? मात्र एक सौ रुपये। General OBC EWS hundred rupees payment मांग रहा है। अप्लाई कब से होगा देख लीजिए, 27 जनवरी से फॉर्म शुरू हो गया है, चलेगा 16 फरवरी 2023 तक। और इतना ज़्यादा मारामारी है दोस्तों कि अभी फॉर्म शुरू ही हुआ है कि इसका सर्वर जो एकदम स्लो हो गया है, ठीक है। तो लेट मत करना, यदि भरना है तो भर दो, नहीं तो लास्ट डेट आप देखोगे कि एक दो दिन बचा है, आप भरिएगा तो आपका सर्वर स्लो हो जाएगा और फिर आप भर नहीं पाइएगा, इसलिए शुरू में ही भर दीजिएगा, ठीक है। तो वैकेंसी नंबर वन समझ में आ गया, इंडिया पोस्ट डाक विभाग की ये भर्ती है, ठीक है। चलिए दूसरे नंबर की जो वैकेंसी है दोस्तों देखिए, ये वैकेंसी दोस्तों इस महीने की सबसे बेस्ट वैकेंसी है। यदि आपको लगता है कि मेरा परसेंटेज कम है, जीडीएस में मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, इंडिया पोस्ट में नहीं होगा, तो आप एग्जाम दे के सिलेक्शन लो ना, आप भरो SSC MTS, SSC MTS multitasking staff. इस पे दोस्तों 11,409 इस तरह कुछ सीट निकला था, लेकिन एसएससी ने फिर इसका सीट बढ़ा दिया, अब इसका सीट 12,000 से ऊपर हो गया है, 12,500 प्लस आपका यहाँ पर सीट हो गया है। तो वैकेंसी दोस्तों अपने आप में काफ़ी मस्त है। इस पर दो तरह का वैकेंसी है, एक है एसएससी एमटीएस का और एक है दोस्तों हवलदार का। दोनों में 10वीं पास मांगा है और दोनों के लिए केवल एक ही फॉर्म आपको भरना है, ठीक है। 12,523 टोटल सीट है। योग्यता 10वीं पास, परसेंटेज कोई जरूरत नहीं है, किसी भी बोर्ड से है कोई मतलब नहीं, भर सकते हैं, कहीं से भी है, कितनों परसेंटेज है आप अप्लाई कर दीजिए। टेंथ पास मांगा है। उम्र सीमा का बात करेंगे तो 18 कम से कम होना चाहिए, अधिक से अधिक 25 और 27, दो तरह का वैकेंसी है। एक में अधिकतम उम्र 25 साल मांगा है, एक में अधिकतम उम्र 27 साल मांगा है। ये हो गया जनरल कैटेगरी का। यदि आप ओबीसी हैं तो 3 साल छूट मिलेगा, यदि आप एससी एसटी हैं तो आपको 5 साल का एज में छूट देखने को मिल जाएगा। समझ में आ गया? फी कितना लगेगा भरने में, पैसा कितना देना होगा समझिए। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एक सौ रुपये लगेगा। बाकी यदि आप एससी हैं, एसटी हैं, महिला हैं, पीएच कैंडिडेट हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, तो आपको पैसे देने की इस पर जरूरत नहीं है, इनका जीरो पेमेंट, ठीक है। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो 18 जनवरी से फॉर्म चल रहा है, 17 फरवरी 2023 इसका लास्ट डेट है, तो भरिएगा जरूर। 17 फरवरी से पहले आपको हर हाल में फॉर्म को भर देना है। लास्ट डेट बढ़ने का उम्मीद में मत रहना, लास्ट डेट नहीं बढ़ेगा, ठीक है। और यदि बढ़ गया तो अच्छा बात है, लेकिन इतना मान के चलो कि यही मेरा अंतिम सीमा है, इसके आगे कोई मौका नहीं मिलेगा और उम्मीद है ज़्यादातर कि नहीं बढ़ेगा डेट, ठीक है। तो आपको भर देना है दोस्तों। एसएससी एमटीएस जीडीएस भर रहे हो तो इसको भी भरना, जरूर भरना, ठीक है। चलिए अब अगली जो वैकेंसी है दोस्तों, इसका विभाग देखिए, ये भी बहुत मस्त वैकेंसी है। ये निकाला गया आईबी, आईबी रिक्रूटमेंट 2023।
आईबी मतलब होता है इंटेलिजेंस ब्यूरो, जिसको कहते हैं भारत सरकार का खुफिया विभाग कहते हैं, ठीक है। इस पे दोस्तों दो तरह का वैकेंसी है, एक है एमटीएस और एक है SA, security assistant, security assistant executive का वैकेंसी है। टोटल 1675 सीट है दोस्तों, तो वैकेंसी भी मस्त है। योग्यता का बात करेंगे तो केवल 10वीं पास मांगा है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं चाहिए, only tenth pass with any percentage of marks. कितनों मार्क्स है कोई मतलब नहीं, भर सकते हैं। कोई भी बोर्ड है कोई मतलब नहीं, भर सकते हैं। उम्र सीमा कम से कम 18, अधिक से अधिक 25 और 27, अधिक से अधिक 25 और 27। जनरल कैटेगरी, यदि आप ओबीसी हैं तो 3 साल छूट मिलेगा, एससी एसटी को 5 साल एज में छूट देखने को मिलेगा, तो भरना जरूर, ठीक है। अप्लाई करने में कितना पैसा लग रहा है, तो थोड़ा सा पेमेंट इस पर ज्यादा है, कितना? जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को 450 पेमेंट करना होगा। यदि आप एससी एसटी पीडब्ल्यूडी हैं तो आपको 50 रुपये दोस्तों इस पे पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, तो भर दीजिएगा। अप्लाई करने की तिथि की बात करेंगे तो 21 जनवरी से फॉर्म शुरू हुआ है, 10 फरवरी 2023 इसका लास्ट डेट है, तो आपको भरना जरूर है। 10 फरवरी इसका अंतिम तिथि है दोस्तों, देख लीजिए, समझ में आ गया। चलिए दोस्तों वैकेंसी नंबर फोर्थ की ओर चलते हैं। ये वैकेंसी निकाला गया है भारतीय तट रक्षक, इसको कहते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड। क्या कहेंगे? भारतीय तटरक्षक, इंडियन कोस्ट गार्ड। हमारे देश का यदि आप मैप देखोगे इंडिया का, तो जो भी समुद्र इलाका है, ठीक है, जो भी कोस्टल एरिया है, वहां पर तैनात होते हैं कोस्ट गार्ड, नाविक जीडी और नाविक डीबी। जीडी मतलब जनरल ड्यूटी और डीबी मतलब होता है डोमेस्टिक ब्रांच। तो दो तरह का इस पे वैकेंसी है, ठीक है। जो डीबी है उसमें मांगा है टेंथ पास, जो जीडी है उसमें मांगा है ट्वेल्थ पास, ठीक है। देखिए दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड की सबसे अच्छी तैयारी के लिए आप लोगों को एसके पब्लिकेशन का किताब ले लेना है। एसके यानी दोस्तों श्री कृष्ण पब्लिकेशन का ये जो आप किताब देख रहे हैं स्क्रीन में, ये दोस्तों मार्केट में और ऑनलाइन भी सबसे बेस्ट बुक दोस्तों कोस्ट गार्ड का होने वाला है। भारतीय तटरक्षक नाविक डीबी और नाविक जीडी दोनों का दोस्तों यहाँ पर है। सेक्शन वन का आपको हम बुक बता रहे हैं दोस्तों, सेक्शन टू का ऑलरेडी हम बुक बता चुके हैं। ये किताब दोस्तों नए सिलेबस और नए पैटर्न के आधार पर दोस्तों सबसे बेस्ट किताब आप लोगों के लिए होने वाला है इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। साथ ही दोस्तों ये किताब जो है इंग्लिश मीडियम में भी अवेलेबल है। साथ ही साथ दोस्तों इनका प्रैक्टिस पेपर भी आता है, जैसे कि देख सकते हैं अभ्यास पेपर सेट नाविक डीबी और नाविक जीडी सेक्शन वन के लिए। इस पे दोस्तों टोटल सैंतीस यानी थर्टी सेवन पेपर आपको देखने को मिलेगा, जो कि नए सिलेबस और नए पैटर्न के आधार पर दोस्तों ये है, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आखिर क्वेश्चन एग्जाम में कैसा आने वाला है। और दोस्तों इनकी किताब की सबसे बड़ी खास बात आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भारतीय तटरक्षक यानी जो जीडी और डीबी है, परीक्षा के संपूर्ण स्टडी मटेरियल आपको इस पे मिलेगा। नए सिलेबस और नए पैटर्न के आधार पर दोस्तों इस पे सारा चीज दिया गया है। टॉपिक को आसान से आसान भाषा में दोस्तों इस पे समझाया गया है और प्रैक्टिस के लिए दोस्तों बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का इस पे कलेक्शन भी दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों इनका जो इंग्लिश का प्रैक्टिस पेपर है आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस पे दोस्तों टोटल बयालीस पेपर्स आपको मिल जाएंगे, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आखिर क्वेश्चन एग्जाम में कैसा आने वाला है। तो दोस्तों ये किताब जो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में उपलब्ध है, लेना कैसे दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम Link दे दिए, आप वहां से भी इसको ले सकते हैं, या फिर दोस्तों नजदीकी किताब दुकान में जाकर के मार्केट से भी आप इसको ले सकते हैं। टोटल सीट निकला 275। कितना सीट है? 275 टोटल सीट यहां पर निकाला गया है दोस्तों। उम्र सीमा का बात करेंगे तो 18 से 22 साल इस पे एज लिमिट मांगा है, 18 टू 22 इयर्स जनरल कैटेगरी। यदि आप ओबीसी हैं तो तीन साल छूट मिलेगा, एससी एसटी को पाँच साल का छूट मिलेगा। केंद्र सरकार का सरकारी नौकरी है दोस्तों, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत ये आता है, तो भरना जरूर है। अप्लाई करने में कितना पैसा लगेगा तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को तीन सौ रुपये पेमेंट करना होगा। यदि आप एससी एसटी हैं तो आपको पैसे इस पर नहीं लगेंगे। समझ में आ गया? ये हो गया दोस्तों वैकेंसी नंबर फोर्थ। यहां तक आप लोगों का क्लियर है। चलिए दोस्तों अब वैकेंसी नंबर फिफ्थ की ओर चलते हैं। देखिए वैकेंसी नंबर फिफ्थ जो है ये निकाला गया है एओसी। एओसी का मतलब होता है आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स। क्या कहेंगे? Army ordnance corps. इस पे दोस्तों सत्रह सौ तिरानवे टोटल सीट निकाला गया है। अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों, ठीक है। योग्यता टेंथ पास मांगा गया है दोस्तों। इस पे मटेरियल असिस्टेंट और फायरमैन दो तरह का वैकेंसी है। उम्र सीमा का बात करेंगे तो 18 से 25 और 18 से 27 साल दो तरह का इस पे एज लिमिट मांगा है। ये हो गया जनरल कैटेगरी का। यदि आप ओबीसी हैं तो तीन साल छूट मिल जाएगा, एससी एसटी को पाँच साल का एज में छूट देखने को मिलेगा। समझ में आ गया। अब यहाँ बात करेंगे भरने में कितना पैसा देना होगा, फी कितना देना होगा। देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस हंड्रेड रुपीज पेमेंट आपको करनी होगी। यदि आप एससी एसटी महिला हैं तो आपको इस पे पैसे देने की जरूरत नहीं है, इनका फॉर्म फिलअप फ्री में होगा, ठीक है। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है फरवरी मंथ में दोस्तों, 10 फरवरी 12 फरवरी कभी भी इसका अप्लाई डेट चालू हो सकता है, ठीक है। फरवरी में ये फॉर्म कंफर्म अप्लाई होगा। शॉर्ट नोटिफिकेशन आ गया है, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, आपको इस पे हजारों वीडियो मिल जाएगा, जो कि अभी इसका अप्लाई डेट बहुत जल्द आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब बताया जा रहा था कि 28 जनवरी से हो सकता है अप्लाई होगा, लेकिन 28 जनवरी से दोस्तों अप्लाई शुरू नहीं हुआ, तो बहुत जल्द इसका अप्लाई डेट आ जाएगा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फरवरी में इसका फॉर्म भराएगा दोस्तों, याद रखिएगा। अगली जो वैकेंसी ये निकल चुके, इसका डेट भी आ गया, ये निकाला गया दोस्तों C I S F, central industrial security force. C I S F में दोस्तों ड्राइवर के लिए भर्ती आया है, ठीक है। टोटल चार सौ इक्यावन सीट है दोस्तों। योग्यता दसवीं पास मांगा है। उम्र सीमा 21 से 27 साल, कम से कम 21, अधिक से अधिक 27, जनरल कैटेगरी। यदि आप ओबीसी हैं तो तीन साल छूट मिलेगा, एससी एसटी को पाँच साल का छूट देखने को मिल जाएगा। पैसा कितना लगेगा? जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को हंड्रेड रुपीज पेमेंट करना होगा। यदि आप एससी एसटी हैं तो आपको पैसे इस पे नहीं लगेंगे। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो तेईस जनवरी से इसका ऑनलाइन चल रहा है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से फॉर्म शुरू हो गया है, बाईस फरवरी दो हज़ार तेईस इसका लास्ट डेट है।
तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी से पहले आपको फॉर्म भर देना है। लेकिन दोस्तों इस पे कंडीशन है कि योग्यता जो टेंथ पास मांगा है, इसमें साथ में एक और चीज़ मांगा है, वो है डीएल, ड्राइवरी लाइसेंस आपका इस पे होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये जो हम यहाँ इतना वैकेंसी बताए, टोटल छः वैकेंसी, आप इसमें से किसको किसको अप्लाई करने वाले हो और आप मेरे वीडियोस को कहां से देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और क्या दोस्तों आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है? यदि नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर प्रकार का छोटा से बड़ा अपडेट हम अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। तो I hope दोस्तों आप लोगों को पूरी बातें समझ में आ गई होंगी। यदि किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो, कोई सवाल पूछना हो, तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बेहिचक पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।